यो गयज वसाब इस डीजी आकाष यो मैं इसा ही चालो बड़ता हुए वीडियो कर रूपो गाइस मैं खुद ही बूल जाए है और तो हाइज लोट्सप्ट इस डीजय काशने में वेलकम बैक में आधि चैनल तो अधिया वही रोड यह वंधारा डोंगर का रहे हैं तो हम लोग को ऊपर नहीं है कि अपने स्पोर्ट पे और में हुँ अभी चादरवाडी डैम के बास ताव व्यू देख सकते हूं काफ ही सही है मज़ा आगया देखके लोग ने बास अब आप अभी आप लगे वहां तो कि अभी आप लुए जया देखके बास एक बास तो कि अभी चादरवाडी डैम के पास नेचर काफी सब्सक्राइब प्रॉब्ले एक ही जगह पर आती है जहां से मैंने बोला आपको राइड मारना है वहां से इतनी तिक चालो थे इतनी गड़े इतने चिकड़े कि पता नहीं सकता है आपको आपको 10 मिट लंगे आपको आधा गंटा तो लगेगा अंदर आने के ल में पर यहां के यहां पर आने के बाद मदा आ गया देखके मतलब वर्त यहां पर आने का है कि यहां का मौसम और नेचर देखो है यह प्यारा नहीं है यह फॉर्स्ट मांटन है यह सेकेंड और वो एक छोटा सा तीसरा है काफी सही अगर आपको अलॉंट टाइंट करना है चील करना है तो यहां पर आजाओ बहुत मज़ा आएगा आपको आप फैमिल के साथ भी आ सकते हो काफी सही रहता है मौसम भी काफी अच्छा है आगेस मौनसून में काफी अच् इता क्योंकि वह जिराता है तो काफी कुपसरत देखता है अच्छा है आप तक पाने देखो है कितना साफ है ओविसले एकदम ये सेड में इसले साफ होगा और काफी अच्छा है और गाईज यहाँ पर बहुत सारे पिकॉक भी है बहुत सारे पिकॉक की आवाज आ रहे है एक्चले कापी करते चलते क्योंके वहां से काफी अच्छा रहे के गुक है अब इस रोड छो चलते हैं वहां चलते है कि लान है हान है यहां पर व्यूव देखो और यहां पर बहुत ज्यादा हवा चल लिए है तो अल्रेट के पास मैं अभी पूझ गए हूं प्रीच के पास चुरू अब बढ़ाता हूं यहां से मैं सी यहां पर ब्रीच जो है ना है इसा लग रहा है वो उतला मैं चल रहा हूं यहां पर नीचे हो रहा है मेरे फट्री पूरी रखी है यहां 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 तो बस आप भी आ सकते हुए यहाँ पर और एंज्यॉई कर सकते हुए मैं बुलूँगा सुबह सुबह आ जाओ ना तो बाद में कराउड होता है तोड़ा सा इसलिए मैं सुबह साथ बजी आ गया तो बस आज की लिए इतना ही अगर वीडियो चले लेगा तो लाइक कर देना कर देना सब्सक्राइब कर देने मेरे चैनल को साइनिंग आफ पीस और इंस्टेग्राम फेस्बूक के फॉलो करना मत बूलना थैंक यू सो मज लब यो वाल पीस गाइज डैम तक जाने के लिए रस्ता बहुत खराब है और बारश में एस्विशली तो बहुत गंदा है तो बहुत ही दिक्कते आती है अब देख सकते हो पूरा चीकड़ और गड़े से भर गया है आगे तो बहुत ज्यादा है तो चलो